देखें, हमारा जो पेपर है एडवांस फाइनेंशियल मैनेजमेंट का, उस पेपर में हमारे पास जो एग्जामिनेशन पैटर्न हमारे पास अवेलेबल है, दो सेक्शन हमारे पास मौजूद हैं, सेक्शन ए और section B. Exam pattern change हो चुका है in terms of professional marks. तो सेक्शन ए में हमारे पास 50 मार्क्स अवेलेबल हैं और सेक्शन बी में भी हमारे पास 50 मार्क्स अवेलेबल हैं और इन 50 मार्क्स के अंदर 20 प्रोफेशनल मार्क्स इंक्लूडेड हैं, 10 मार्क्स सेक्शन ए में इंक्लूडेड हैं और 10 मार्क्स सेक्शन बी के दो क्वेश्चन में 5 ईच इंक्लूडेड हैं। उस पर भी हम डिस्कशन करेंगे लेटर ऑन के वो प्रोफेशनल मार्क्स कैसे हासिल किए जाते हैं, उसमें हमें किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है। अच्छा, प्राइमरीली ये जो सेक्शन ए का 50 मार्क्स का क्वेश्चन आता है, ये एक बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव सिनेरियो होता है और इसमें अक्सर रिपोर्ट दी जाती है आपको, आपको रिपोर्ट बनानी है। तो रिपोर्ट कैसे बनानी है, उसके कंटेंट्स क्या होंगे, क्योंकि one of the professional skills जिसके ऊपर प्रोफेशनल मार्क्स मिलते हैं वो है कम्युनिकेशन स्किल्स, जो कि सेक्शन ए में पूछी जाती है। और उसके अंदर रिपोर्ट वगैरह का फॉर्मेट, उसका लेआउट, वो बहुत मैटर करता है। वो अगर प्रॉपर बनाया गया तो अल्टीमेटली प्रोफेशनल स्किल्स में ये मार्क्स हम इजीली ले सकते हैं। सेक्शन बी में हमारे पास, सेक्शन ए में तो हमारे पास एक ही क्वेश्चन होगा, comprises of many parts, one single question comprises of many parts. Section B में हमारे पास दो क्वेश्चंस होंगे, question number 2 and question number 3, 25 marks each, और इसमें पांच पांच प्रोफेशनल मार्क्स इंक्लूडेड होंगे। अच्छा, जो टॉपिक एरियाज हमारे सिलेबस में हैं उनको हम तीन हिस्सों में डिवाइड कर देते हैं और ये जो तीन टॉपिक्स हैं ये प्राइमरीली इन्हीं तीन सवाल में कवर हो जाएंगे। पहला हमारा एरिया है बिजनेस वैल्यूएशन और मर्जर्स का। ये one of the area is business valuation, mergers, restructuring, ये एक एरिया है हमारा। दूसरा एरिया हमारे पास मौजूद है investment appraisal and cost of capital.
AFM का एग्जाम जो है वो एफएम के एग्जाम को कैरी फॉरवर्ड करता है, उसकी नॉलेज को कैरी फॉरवर्ड करता है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो एफएम के लेवल पर बहुत इंट्रोडक्टरी लेवल के ऊपर पढ़ाई गई थी और एएफएम में बहुत डिटेल में पूछी जाती हैं, और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि एफएम में भी काफ़ी डिटेल में पढ़ाई जा चुकी हैं और एएफएम में उसमें कुछ एडवांसमेंट भी पूछी जाती है। तीसरा एरिया है हमारा रिस्क मैनेजमेंट का, जिसके अंदर प्राइमरीली करेंसी रिस्क और इंटरेस्ट रेट रिस्क कवर होता है। अब देखें, दो जो सवाल सेक्शन बी में आएंगे उसमें से एक सवाल तो रिस्क मैनेजमेंट पे आने के चांसेस होते हैं, 25 मार्क्स का रिस्क मैनेजमेंट का क्वेश्चन। दूसरा जो सवाल होगा वो बिजनेस वैल्यूएशन मर्जर्स में से या अप्रेजल के टॉपिक्स में से आ सकता है। एग्जामिनर किसी एक टॉपिक को बेस बनाकर आपकी रिपोर्ट बनाएगा, वो बिजनेस वैल्यूएशन मर्जर वाला सेक्शन भी हो सकता है, वो इन्वेस्टमेंट अप्रेजल वाला सेक्शन भी हो सकता है। तो ये बेसिकली तीन ही टॉपिक्स इन तीन क्वेश्चन में स्प्रेड आउट हो जाते हैं। अब हम थोड़ा सा इसको कनेक्ट करें एफएम को एएफएम के साथ, तो हमारे पास कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो एफएम के डायरेक्टली एएफएम के अंदर अवेलेबल हैं। अगर एफएम के लेवल पे बात करें तो हमने एफएम के लेवल के ऊपर अप्रेजल का टॉपिक पढ़ा हुआ है, तो पूरा अप्रेजल का टॉपिक हमारी ज़रूरत है एएफएम के लिए, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ये आगे कैरी फॉरवर्ड होगा। वहाँ पर हमने कॉस्ट ऑफ कैपिटल पढ़ा हुआ है, ये cost of capital as it is पूरा का पूरा हमारे पास आएगा। वहाँ पर हमने सोर्सेज ऑफ फाइनेंस पढ़ा था, तो सोर्सेज ऑफ फाइनेंस में वहाँ पर हमने पढ़ा था equity financing, debt financing, dividend policies, ratios. ये डायरेक्टली एज इट इज नहीं आता, इसमें कुछ एडिशनल चीज़ें हमारे पास आएंगी। इस्लामिक फाइनेंस भी पढ़ा था, वो इस्लामिक फाइनेंस की कुछ नई चीज़ें यहाँ पर हमारी कवर होंगी। अप्रेजल के अंदर कुछ एडवांस इन्वेस्टमेंट अप्रेजल के तरीके कवर होंगे, इंटरनेशनल अप्रेजल कवर होगा। कॉस्ट ऑफ कैपिटल में कॉस्ट ऑफ इक्विटी और डेट निकालने की कुछ नई टेक्निक्स आ जाएंगी। सोर्सेज ऑफ फाइनेंस में कुछ इंटरनेशनल फाइनेंसिंग की चीज़ें भी कवर हो जाएंगी। इसी तरीके से हमने पढ़ा था बिजनेस वैल्यूएशन के बारे में, वहां पर हमने बिजनेस वैल्यूएशन की कुछ बेसिक्स पढ़ी थी, लाइक एसेट बेस्ड वैल्यूएशन क्या होती है, कैश फ्लो बेस्ड वैल्यूएशन क्या होती है, अर्निंग बेस्ड वैल्यूएशन क्या होती है। अब इसकी एडवांस वर्जन पढ़े जाएंगे, कुछ नए वैल्यूएशन के मेथड्स आ जाएंगे, मर्जर्स को डिटेल में पढ़ा जाएगा, रीस्ट्रक्चरिंग करवाई जाएगी, रीस्ट्रक्चरिंग पढ़ाया जाएगा। और लास्ट हमने पढ़ा था रिस्क मैनेजमेंट, सेकंड लास्ट।
F9 के अंदर। वहाँ पर हमारे पास मेनली कुछ टेक्निक्स हमने पढ़ी थी। करेंसी के अंदर तो हमने कुछ चीज़ें पढ़ ली थी, लेकिन इंटरेस्ट रेट में हमने कुछ खास नहीं पढ़ा था। लेकिन इंटरेस्ट रेट यहाँ पर बहुत डिटेल में टॉपिक है और जो भी हेजिंग के मेथड्स हैं, सारे पॉसिबल मेथड्स हमें AFM में पढ़ाए जाएंगे। सिमिलरली अगर बात की जाए लास्ट टॉपिक की जो हमने FM में पढ़ा था, that was working capital management. Working capital management AFM के अंदर इंक्लूडेड नहीं है, लेकिन उसकी नॉलेज होना ज़रूरी है ताकि आपको पता हो कि कंपनी की फाइनेंसिंग, उसकी इन्वेस्टमेंट को कैसे मैनेज किया जाता है। तो ये डायरेक्टली एक टॉपिक है जो कि FM से कैरी फॉरवर्ड नहीं हो रहा। अदरवाइज ये जो भी सिलेबस FM का है वो डायरेक्टली यहाँ पर जाकर AFM के साथ कनेक्ट हो जाता है और इसमें मेनली बिजनेस वैल्यूएशन मर्जर्स बहुत एक्सटेंसिव है, रिस्क मैनेजमेंट बहुत एक्सटेंसिव है, सो एज इन्वेस्टमेंट अप्रेजल। हम आज डिस्कशन करेंगे कुछ कॉस्ट ऑफ कैपिटल के बारे में और स्पेसिमेन का एक सवाल है कॉस्ट ऑफ कैपिटल के ऊपर, उसकी कुछ स्लाइड डिस्कशन हम करेंगे। कॉस्ट ऑफ कैपिटल, कंपनी की जो फाइनेंसिंग होती है, पब्लिक लिस्टेड कंपनी की अगर बात की जाए तो public listed company long term financing की तरफ जब जाती है तो हमारे पास ऑप्शन मौजूद होते हैं लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग के। या तो हम ऑर्डिनरी शेयर्स मार्केट में फ्लोट करते हैं, या फिर हम डेट फाइनेंसिंग की तरफ जाते हैं, बॉन्ड्स की तरफ जाते हैं, डेट्स की तरफ जाते हैं, डेट फाइनेंसिंग की तरफ जाते हैं। अब जो भी हमें फाइनेंस प्रोवाइड कर रहा है, चाहे वो शेयर होल्डर हो, चाहे वो लोन प्रोवाइडर हो, फाइनेंस प्रोवाइडर का अल्टीमेटली एक ही कंसर्न है कि वो ये देखेगा कि कंपनी मुझे मेरी इन्वेस्टमेंट के ऊपर क्या रिटर्न प्रोवाइड कर रही है, और इन्वेस्टर का जो रिटर्न होगा वो रिस्क के साथ कनेक्टेड होता है। ये बेसिक थीम है फाइनेंस की कि इन्वेस्टर जब भी आपको पैसा देगा, चाहे वो कोई सा भी इन्वेस्टर हो, वो रिस्क रिटर्न रिलेशनशिप को देखकर पैसा देगा और देखेगा कि आप कंपनी में कितना रिस्क मौजूद है और उसके अकॉर्डिंगली कितना रिटर्न हम वहां से जनरेट कर रहे हैं। जो भी हम इन्वेस्टर को रिटर्न देंगे तो वो जो इन्वेस्टर का रिटर्न होगा वो कंपनी के लिए कॉस्ट बन जाएगी, cost of finance, also known as cost of capital.
अच्छा, इन्वेस्टर का जो भी रिटर्न होता है वो एग्जैक्टली वही कॉस्ट ऑफ फाइनेंस नहीं बनती, बल्कि cost of finance comparatively lower हो जाती है टैक्स की वजह से, और हम कैलकुलेट करते हैं normally weighted average cost of capital. So weighted average cost of capital is basically the discount rate जिसको आगे इस्तेमाल किया जाता है नेट प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए या बिजनेस की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए। अब इसकी सिग्निफिकेंस क्या हुई, कॉस्ट ऑफ कैपिटल की सिग्निफिकेंस क्या हुई? कॉस्ट ऑफ कैपिटल की सिग्निफिकेंस ये बनती है कि अगर हम नेट प्रेजेंट वैल्यू निकालना चाहते हैं या बिजनेस की वैल्यू निकालना चाहते हैं तो उसको निकालने का तरीका क्या होता है? Present value of future cash flows. इसका मतलब ये हुआ कि जब आप फ्यूचर कैश फ्लोज को डिस्काउंट करेंगे डब्ल्यू ए सी सी से, तो जितना ज्यादा डिस्काउंट रेट होगा उतनी आपकी प्रेजेंट वैल्यू मिनिमाइज हो जाएगी। सो हमारा ऑब्जेक्टिव क्या होता है? In order to increase NPV, in order to increase business value, हमारा जो वैक होना चाहिए वो मिनिमम होना चाहिए। अब कंपनी का ऑब्जेक्टिव क्या है? कंपनी का ऑब्जेक्टिव है wealth maximisation of share holders. इस वेल्थ मैक्सिमाइजेशन के लिए कंपनी को क्या करना है? इस वेल्थ मैक्सिमाइजेशन को अचीव करने के लिए कंपनी को अपनी कॉस्ट मिनिमाइज करनी, यानी ये कॉस्ट ऑफ कैपिटल को अगर मिनिमाइज कर दिया जाए तो कंपनी की वेल्थ जो है वो मैक्सिमाइज हो सकती है। अब वैक जो है वो डिपेंड करता है कि आपकी फाइनेंसिंग में कितना परसेंटेज डेट मौजूद है, कितना परसेंटेज इक्विटी मौजूद है, आपने क्या मिक्स ऑफ फाइनेंसिंग बनाया है, उस मिक्स के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका वैक हायर है या वैक लोअर है। तो सबसे पहले तो जब वैक निकाला जाता है तो वैक निकालने के लिए हमारे पास अगर मैंने ऑर्डिनरी शेयर्स लिए हुए हैं तो कॉस्ट ऑफ इक्विटी मुझे कैलकुलेट करनी पड़ती है। अगर हमने डेट इशू किया हुआ है तो हमें कॉस्ट ऑफ डेट कैलकुलेट करनी पड़ती है। और फिर हम कॉस्ट ऑफ इक्विटी को वैल्यू ऑफ इक्विटी आइडेंटिफाई करते हैं। वेटेज आइडेंटिफाई करने के लिए वैल्यू ऑफ इक्विटी निकाली जाती है और इसकी वेटेज आइडेंटिफाई करने के लिए वैल्यू ऑफ डेट कैलकुलेट की जाती है। फिर हमारे पास एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल आ जाता है, जिसको हम एज अ डिस्काउंट रेट किसी भी प्रोजेक्ट की एनपीवी कैलकुलेट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ पर हमारे पास जो share holders required rate of return है which is also known as cost of equity, इसको निकालने के हमारे पास एफएम के सिलेबस में दो मेथड थे। यहाँ पर हमारे पास एक तीसरा मेथड ऐड हो जाएगा। Capital asset pricing model FM में पढ़ाया जा चुका है, डिविडेंड वैल्यूएशन मॉडल ये भी एफएम में पढ़ाया जा चुका है। तीसरा मेथड आ जाएगा मोडिग्लानी एंड मिलर प्रोपोजिशन। इसका फॉर्मूला एग्जाम में, तीनों फॉर्मूले एग्जाम में गिवन होते हैं। आप लोगों को एक फार्मूला शीट प्रोवाइड की जाएगी जिसके अंदर capital asset pricing model, dividend valuation model, MM proposition number two. MM basically ये टॉपिक हम थ्योरेटिकली एफ नाइन में पढ़ चुके हैं, ऑप्टिमम कैपिटल स्ट्रक्चर के अंदर। ये उसका कैलकुलेटिव वर्जन है। वहां पर कैलकुलेशन हमारे सिलेबस में नहीं थी, यहाँ पर इसकी कैलकुलेशन एक हमें दी हुई है कि किस तरह से मोडिग्लानी का फॉर्मूला यूज करते हुए प्रोपोजिशन नंबर टू यानी कि आफ्टर टैक्स थ्योरी जो मोडिग्लानी की है। मोडिग्लानी एंड मिलर की दो थ्योरीज पढ़ी हुई हमने ऑप्टिमम कैपिटल स्ट्रक्चर में। एक थ्योरी कहती थी कि वैक जो है उसका गियरिंग के साथ कोई कनेक्शन नहीं है, आप जितना भी डेट फाइनेंस ले लें वैक कांस्टेंट रहता है। फिर बाद में मोडिग्लानी एंड मिलर ने 1963 में अपनी थ्योरी को रिवाइज किया, उसमें टैक्स इनकॉर्पोरेट किया और एक नया वर्जन पैदा किया कि जितना ज्यादा लोन होगा उतना ज्यादा हमारा जो weighted average cost of capital गिरेगा ड्यू टू टैक्स एडवांटेजेस। उसी प्रोपोजिशन से हम कॉस्ट ऑफ इक्विटी यहाँ पर कैलकुलेट करते हैं। अच्छा, अब इसके अंदर जो कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल है वो एक रिस्क बेस्ड मॉडल है जो कि कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैलकुलेट करने के लिए इन वेरिएबल को यूज करता है। Risk free rate of return, average market rate of return, risk premium multiply by beta factor. और ये जो बीटा फैक्टर है ये रिफ्लेक्ट करता है कंपनी के सिस्टमेटिक रिस्क को, ये टोटल रिस्क को रिफ्लेक्ट नहीं करता। हालांकि कंपनी का जो रिस्क है वो सिस्टमेटिक प्लस अनसिस्टमेटिक रिस्क होता है। इन्वेस्टर का रिस्क जो होता है सिस्टमेटिक भी होता है, अनसिस्टमेटिक भी होता है, लेकिन एक अजम्पशन ली जाती है कि अनसिस्टमेटिक रिस्क एलिमिनेट हो चुका है थ्रू अ डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो। ये कॉन्सेप्ट हम एफएम में पढ़ चुके हैं कि अगर इन्वेस्टर एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बना ले तो उस डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बनाने की वजह से उसका जो अनसिस्टमेटिक रिस्क कंपोनेंट होता है वो खत्म हो जाता है। आर एफ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का रेट हम लेते हैं, आर एम हम एवरेज इंडस्ट्री मार्केट रिटर्न लेते हैं, बीटा हम कंपनी का कैलकुलेट कर लेते हैं। बीटा कैलकुलेट करने का भी हमें पता होना चाहिए कि गियर्ड बीटा क्या होता है, अनगियर्ड बीटा क्या होता है, किस तरह से बीटा को कैलकुलेट किया जाता है। फिर डिविडेंड वैल्यूएशन मॉडल से जब हम केई निकालने जाते हैं तो हम करंट डिविडेंड, उसमें constant growth, share price plus growth, इससे हम डिविडेंड वैल्यूएशन मॉडल से कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैलकुलेट करते हैं, एज्यूमिंग कांस्टेंट ग्रोथ मॉडल। ये दो मॉडल तो हमारे पास अवेलेबल हैं जिससे हम कैलकुलेट करते हैं। नया जो हमारे पास वर्जन है वो मोडिग्लानी एंड मिलर का, जो हमने पहले पास्ट में नहीं पढ़ा। अच्छा, उसके बाद जब हम कॉस्ट ऑफ डेट निकालने जाते हैं तो कॉस्ट ऑफ डेट निकालने के लिए हमारे पास डेट की टाइप्स हमें चेक करनी पड़ेगी। तो हमने चार टाइप्स डेट की ऑलरेडी पढ़ी हुई है। या तो रिडीमेबल डेट होता है जिसका हम डेट के डी निकालते हैं, या फिर हमारे पास इररिडीमेबल डेट होता है, इन सब के फॉर्मूलाज एफएम के अंदर कवर हो जाते हैं, या फिर वो बैंक लोन होगा, या फिर वो एक कन्वर्टेबल डेट होगा। यहाँ पर हम कुछ और भी डिस्कशन करेंगे कि cost of debt capital asset pricing model से भी निकल सकती है, इसी तरीके से यील्ड से भी कॉस्ट ऑफ डेट कैलकुलेट की जा सकती है, उसके भी तरीके हम यहाँ पर पढ़ते हैं नॉर्मली। उसके बाद सवाल ये पैदा होता है कि कंपनी का जो एग्जिस्टिंग वैक है वो क्या रिफ्लेक्ट करता है। कंपनी का जो एग्जिस्टिंग वैक होता है वो उसके बिजनेस रिस्क को रिफ्लेक्ट करता है और उसके फाइनेंस रिस्क को रिफ्लेक्ट करता है। अब एक कंपनी ने एक वैक कैलकुलेट किया हुआ है टेन परसेंट का और कंपनी हर प्रोजेक्ट को टेन परसेंट से डिस्काउंट करके इस्तेमाल कर रही है। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या हर नए प्रोजेक्ट के लिए ये एग्जिस्टिंग वैक इस्तेमाल होगा? तो हम कहते हैं कि अगर हमने कोई ऐसा प्रोजेक्ट लगाया जिसकी वजह से हमारा रिस्क सेम रहता है, रिस्क में चेंज नहीं आता, ना बिजनेस रिस्क में चेंज आ रहा है ना फाइनेंस रिस्क ऑल्टर हो रहा है, तो हम कहेंगे एग्जिस्टिंग वैक इस्तेमाल कर लिया जाए, वैक को ऑल्टर करने की जरूरत नहीं। लेकिन अगर आप एक प्रोजेक्ट लगाते हैं और उस प्रोजेक्ट में रिस्क वेरी कर जाता है, खास तौर पर बिजनेस रिस्क की बात की जाए तो बिजनेस रिस्क वेरी कर गया, तो अब हम project specific cost of capital calculate करेंगे। अब हम एग्जिस्टिंग वैक को इस्तेमाल नहीं कर सकते। अच्छा, ये एडवांस जो टेक्निक आएगी आगे इन्वेस्टमेंट अप्रेजल की, एपीवी एडजस्टेड प्रेजेंट वैल्यू, उसके लिए मैंडेटरी है कि हमें ये project specific cost of capital का आइडिया होना चाहिए कि कैसे कैलकुलेट की जाती है। तो हम करते क्या हैं, हम जिस नई इंडस्ट्री में जा रहे होते हैं उसका बिजनेस रिस्क लेते हैं, उसको अपने फाइनेंस रिस्क के साथ मिलाते हैं और एक नया कॉस्ट ऑफ कैपिटल कैलकुलेट करते हैं। और इसके लिए हम जो हेल्प लेते हैं वो लेते हैं कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल्स। जब भी प्रोजेक्ट स्पेसिफिक कैलकुलेट किया जाएगा तो वो कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल से, अब कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल में होता है बीटा, तो अगर बीटा को ऑल्टर कर दिया जाए, क्योंकि बीटा रिस्क को रिफ्लेक्ट करता है, अगर बीटा को ऑल्टर कर दिया जाए नए रिस्क के साथ तो बीटा एडजस्ट हो जाएगा, और जब बीटा एडजस्ट हो जाएगा तो कॉस्ट ऑफ इक्विटी एडजस्ट होगी, जब कॉस्ट ऑफ इक्विटी एडजस्ट होगी तो कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल के जरिए हम फिर आगे वैक भी एडजस्टेड कैलकुलेट करके इस्तेमाल कर सकते हैं। ये टेक्निक होती है। अब जब प्रोजेक्ट स्पेसिफिक कॉस्ट कैलकुलेट की जाती है, उसको कैलकुलेट करने का हमारे पास कुछ स्टेप्स होते हैं। हम उस नई इंडस्ट्री के अंदर आइडेंटिफाई करते हैं प्रॉक्सी कंपनी, जो कि सिमिलर कंपनी होती है जिस इंडस्ट्री में हम जा रहे होते हैं, उसका हम बीटा लेते हैं। वो बीटा हमको मिलता है गियर्ड बीटा। गियर्ड बीटा वो बीटा होता है जो फाइनेंस रिस्क इंक्लूडेड होता है जिसके अंदर। उसको हम क्या करते हैं, उसको हम अनगियर्ड करते हैं। अनगियर्ड करने का मतलब होता है उसका फाइनेंस रिस्क हटा देते हैं, तो वो अनगियर्ड हो जाता है। उसके बाद हम उसको रीगियर्ड करते हैं, उसमें दोबारा फाइनेंस रिस्क डालते हैं, और एज ए रिजल्ट वो हमारे पास एडजस्टेड बीटा आ जाता है। और फिर हम कैपेम को यूज करके project specific cost of equity calculate कर लेते हैं। इसके लिए हम एक फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं। हमारे लिए दो टर्मिनोलॉजी यहाँ पर यूजफुल होती है, एसेट बीटा की और इक्विटी बीटा की, या गियर्ड बीटा की और अनगियर्ड बीटा की। तो हम फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं एसेट बीटा फाइंड आउट करने के लिए, value of equity plus value of debt one minus T. Sometimes हम ये फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं, समटाइम्स हम इसका थोड़ा सा एक्सटेंडेड फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं।
Value of equity plus value of debt one minus T. ये कंपोनेंट एक कंपोनेंट हो गया। दूसरा कंपोनेंट ले लेते हैं बीटा ऑफ डेट का, value of debt one minus T divided by value of equity plus value of debt one minus T. अब सवाल ये पैदा होता है कि दो फॉर्मूले क्यों, एक सिंगल फॉर्मूला कब, दो फॉर्म दूसरा फॉर्मूला कब? तो हमारी एक अजम्पशन होती है कि beta of debt is assumed to be zero. हमारे पास जो डेट कंपोनेंट है ना, उसका beta assume to be zero कर लेते हैं। तो जब बीटा ऑफ डेट जीरो हो जाता है तो जो राइट हैंड साइड का फंक्शन है वो सारा जीरो हो जाता है और फॉर्मूला हो जाता है एसेट बीटा और इक्विटी बीटा कैलकुलेट करने के लिए। बी ए रिफ्लेक्ट करता है asset beta, also known as ungeared beta. Beta of debt हम खत्म कर चुके हैं। और बी ई रिफ्लेक्ट करता है इक्विटी बीटा या beta of a geared company, geared beta को भी रिफ्लेक्ट करता है। तो ये जो टर्मिनोलॉजीज हैं एसेट बीटा की, गियर्ड बीटा की, अनगियर्ड करना, रीगियर्ड करना, ये AFM के सिलेबस के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। एफएम का जो कैरी फॉरवर्ड नॉलेज है which is very very important, क्योंकि आगे ये अप्रेजल की टेक्निक में भी इस्तेमाल होता है, आगे ये जाकर एपीवी में भी इस्तेमाल होगा, इंटरनेशनल अप्रेजल में भी इस्तेमाल होगा और कुछ नई टेक्निक्स जो हमने बात की। अब एफएम के अगर सिलेबस पेपर पैटर्न को देखना है तो let's focus on specimen exam. इसको सीबी पोर्टल पे जाकर ACCA के भी चेक किया जा सकता है। थोड़ा सा मैं इसको आज डिस्कशन करते हैं इसकी कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें अवेलेबल हैं। देखें जी, ये आपके पास एक स्पेसिमेन एग्जाम मौजूद है और इसके अंदर हमारे पास पहला जो क्वेश्चन दिया हुआ है, इस पहले क्वेश्चन की अगर हम रिक्वायरमेंट के ऊपर फोकस करें तो रिक्वायरमेंट ऑफ द क्वेश्चन, ये एक रिपोर्ट के ऊपर सवाल है और ये बेस करता है। देखें, रिपोर्ट बनाने का जो भी सवाल आता है ना, तो उस रिपोर्ट के सवाल के साथ सेपरेटली क्वेश्चन भी हो सकते हैं। जैसे एक पार्ट अलग दिया हुआ है, उसका रिपोर्ट से कोई रिलेशनशिप नहीं है, सी पार्ट अलग दिया हुआ है, उसका रिपोर्ट से कोई रिलेशनशिप नहीं है। अब बी पार्ट में हमारे पास चार पार्ट्स दिए हुए हैं जो कि रिपोर्ट का पार्ट बनेंगे। उसमें अगर देखा जाए तो four plus seven eleven plus seven eighteen plus nine twenty seven marks की ये एक रिपोर्ट यहाँ पर दी हुई है कि हमें एक रिपोर्ट बनानी है।
अब इसके अंदर अगर हम थोड़ा सा मूव ऑन करते हैं तो पहले पार्ट सेवन मार्क्स का डिस्कशन का पार्ट है और सी पार्ट छः मार्क्स का सात और छः तेरह नंबर की थ्योरी फ्लैट यहाँ पर दी हुई है। और नीचे हमें बताया गया है कि अगर आप मार्क्स कंबाइन करते हैं तो वो फोर्टी मार्क्स बनते हैं। Professional marks will be awarded for the demonstration of skills. दस मार्क्स के अंदर कौन कौन सी स्किल्स टेस्ट होंगी? कम्युनिकेशन स्किल टेस्ट होगी, एनालिसिस एंड इवैल्यूएशन टेस्ट होगी, जिसको स्केप्टिसिज्म टेस्ट होगी, कमर्शियल एक्यूमेन, यानी कि चारों जो प्रोफेशनल मार्क्स की स्किल्स हैं वो आपके पहले सवाल में इस पचास मार्क्स के अंदर इंक्लूडेड होंगे। ये दस मार्क्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं, क्रूशियल हैं, इनको अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है। एक्यूमेन का क्या मतलब है, कम्युनिकेशन का क्या मतलब है, एनालिसिस हम कैसे इनकॉर्पोरेट करेंगे, ये हम आगे जाके अपने आंसर्स के अंदर डिस्कस करेंगे। अब इस सवाल पे फोकस किया जाए कॉस्ट ऑफ कैपिटल के कॉन्टेक्स्ट में, तो देखें, prepare a report for the board of directors of Kingtom Co which number one easy estimates the company's cost of capital before the new bonds are issued. अब ये जो पार्ट है ना, ये एफएम के स्टूडेंट को भी अगर करने के लिए दे दिया जाए ना, तो वो इजीली एफएम की नॉलेज के ऊपर ये पार्ट कर लेगा। दूसरा part, estimate the market value and post tax cost debt of the new bond. यहाँ हमारे पास कुछ नई टेक्निक्स आएंगी। उसके बाद estimate the revised cost of equity and revised cost of capital, यानी कि seven plus seven, fourteen plus four, eighteen marks का सवाल पूरा का पूरा कॉस्ट ऑफ कैपिटल पर बेस कर रहा है। और उसके बाद नाइन मार्क्स की एनालिसिस एंड इवैल्यूएशन इस सवाल के अंदर मौजूद है। ये एक सवाल यहाँ पे दिया हुआ है जो कि प्राइमरीली इसको बेस करता है। सेक्शन बी पे अगर जंप करें तो सेक्शन बी में जो क्वेश्चन नंबर टू है वो इन्होंने बनाया है। सवाल की रिक्वायरमेंट पे जाएं, Evaluate the suitability of the investment proposal including the impact of the country risk premium on the NPV. ये पूरा सवाल एनपीवी और डिस्काउंट रेट के ऊपर बना हुआ है। इसके अंदर भी हमारे पास पांच मार्क्स अवेलेबल, टोटल मार्क्स हमारे 25 इंक्लूडिंग फाइव प्रोफेशनल मार्क्स। और तीसरा जो सवाल है वो बेस कर रहा है हेजिंग के ऊपर। फॉरेन करेंसी रिसीट्स दी हुई हैं, चौदह मार्क्स की हेजिंग पूछी हुई है, तो इसका मतलब है स्पेसिमेन में बिजनेस वैल्यूएशन, मर्जर्स वगैरह के ऊपर फोकस नहीं किया। हालांकि ये ऐसा हो नहीं सकता कि बिजनेस वैल्यूएशन और मर्जर्स पेपर में ना हो। This is just a specimen, तो हम उसको ऊपर इतना रिलाई नहीं करेंगे स्पेसिमेन के ऊपर। और बिजनेस वैल्यूएशन और मर्जर्स की अपनी एक इंपॉर्टेंट है, रीस्ट्रक्चरिंग की अपनी एक इंपॉर्टेंट है, तो थोड़ा बहुत एलिमेंट उसने पूरे पेपर में कहीं ना कहीं कवर कर लेता है वो। इस ए पार्ट में उसने वो मर्जर्स और इवैल्यूएशन का कुछ हिस्सा कवर कर लिया होगा, थ्योरेटिकली कवर कर लिया होगा मे बी।
तो पांच पांच मार्क्स हमारे नीचे मौजूद हैं और दस मार्क्स यहाँ पर मौजूद है। अब हम थोड़ा सा क्वेश्चन पे फोकस करके देखते हैं कि कुछ चीजें हमें समझ में आ रही हैं नहीं आ रही। अब जैसे यहाँ दिया हुआ है ना टेक ओवर डिफेंस, ये बिजनेस वैल्यूएशन और मर्जर वाला पार्ट है, तो इसी इस एक पार्ट में उसने बिजनेस वैल्यूएशन और मर्जर्स भी कुछ हद तक कवर करने की कोशिश की है। इंफॉर्मेशन बहुत ज्यादा होती है पहले सवाल में, इंफॉर्मेशन को प्रॉपरली एड्रेस करना, प्रॉपरली समझना। अब ये चार हिस्सों में सीबी एग्जाम में आपके पास सवाल होगा, पहली इंफॉर्मेशन, दूसरी इंफॉर्मेशन, तीसरी, और उसकी डिटेल में हम जाएंगे तो हमारे पास पहली इंफॉर्मेशन आ गई, किंग टिम को है क्या, कंपनी क्या करती है। देखें सिनेरियो को एड्रेस करना बहुत जरूरी है। अगर हम चाहते हैं कि आपको बिजनेस एक्यूमेन के मार्क्स मिलें, आप प्रॉपरली एनालिसिस करें, तो उसके लिए सिनेरियो को समझना बहुत जरूरी है, सिनेरियो के अंदर क्या लिखा हुआ है। अब इस सवाल में थोड़ा सा हम डिस्कशन करते हैं। King Tim Co is a nationwide chain of garden centers selling products such as plant, fertilizers, tools and garden furniture. तो कंपनी की नेचर ऑफ बिजनेस के बारे में बताया, कंपनी क्या क्या करती है। It was established 20 years back by the current team of executive directors and achieved a listing on the local stock market 4 years ago. इसका मतलब ये हुआ कि ये एक पब्लिक लिस्टेड कंपनी है। अब जैसे ही हमारे माइंड में पब्लिक लिस्टेड कंपनी आती है, हमारे माइंड में बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, ये पब्लिक लिस्टेड है, उसकी शेयर प्राइस, बहुत सारी चीजें इसके अंदर होंगी, कॉर्पोरेट गवर्नेंस के मसले होंगे, फिर उसके merger and acquisition, take over की बात आ जाती है। Since listing, the company has made consistent profit and has been able to increase its dividend each year. Company dividend दे रही है, डिविडेंड पॉलिसी भी इंपॉर्टेंट है, सूटेबल डिविडेंड पॉलिसी क्या होती है। The executive directors collectively own between the 25% issued share capital. 25% shares directors के पास मौजूद हैं। The remaining shares are held by number of investors, with none of them having more than 10% issued share capital. किसी के पास भी 10% से ज्यादा नहीं है। Two of the major competitors have been taken over in the last 2 years. Now ये बड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन उन्होंने दी है कि हमारे दो कॉम्पिटिटर्स को टेक ओवर कर लिया गया है पास्ट 2 इयर्स में। तो एज ए रिजल्ट एक कंपनी है वो सोचती है कि अगर हमें कोई टेक ओवर करने आया और हमारे डायरेक्टर इंटरेस्टेड नहीं है तो हम उस टेक ओवर को कैसे अवॉइड करेंगे, और उस टेक ओवर को अवॉइड करने के तरीके क्या होते हैं, जेन्युइन तरीके क्या हैं, उसमें अनएथिकल प्रैक्टिसेस डायरेक्टर्स की क्या-क्या हो सकती हैं। एक टॉपिक हम पढ़ेंगे आगे जाके, होस्टाइल टेक ओवर। जब एक कंपनी को ऑफर आती है और उस ऑफर के अगेंस्ट डायरेक्टर रेजिस्टेंस शो करते हैं और डायरेक्टर्स चाहते हैं कि हमें ये कंपनी टेक ओवर ना करे, तो कौन से मेथड्स होंगे जिनके जरिए हम डायरेक्टर्स जो है वो होस्टाइल टेक ओवर करके उस कंपनी को हटाने की कोशिश करेंगे।
Media coverage suggests that further takeovers are possible. Potential acquirers includes other chain of garden centers, property developers, and supermarket chains looking to diversify their business into profitable garden center sector. As yet, no potential acquirer has approached our company to buy the whole chain, although the company has had inquiries from other business wanting to purchase individual garden centers. The company can sell a number of garden centers without threatening its continued existence. अब जैसे हम पढ़ रहे थे तो हमें आइडिया होता जा रहा था कि टेक ओवर के बारे में बात होगी, तो टेक ओवर डिफेंसेस के बारे में यहाँ पर इन्होंने बात की है। Possible defence against the take over bid. और सीईओ के पास दो प्रपोजल आ गए हैं, डायरेक्टर्स के पास वो दो प्रपोजल इन्होंने डिस्कस किए हैं कि हम इंडिविजुअल गार्डन सेंटर को सेल कर देते हैं, जब हमारा वो अट्रैक्टिव हिस्सा ही बिक जाएगा तो फिर हमें कोई नहीं खरीदेगा क्योंकि अब हम लेस अट्रैक्टिव हो जाएंगे। क्या ये वायबल स्ट्रेटजी है? क्योंकि डायरेक्टर्स अक्सर ये कर देते हैं कि जिस चीज के लिए कोई आपको खरीदना आता है वो चीज ही बेच देते हैं। दूसरा तरीका ये है कि आप हायर रिम्यूनरेशन दें एग्जीक्यूटिव्स को, उनके कॉन्ट्रैक्ट्स चेंज कर दें, ताकि अगर उनको कोई टर्मिनेट करता है तो ह्यूज अमाउंट ऑफ सैलरीज और टर्मिनेशन बेनिफिट्स देने पड़ेंगे, तो टेक ओवर करने वाला ये देखकर हो सकता है भाग जाए, हो सकता है आए ना। अब ये इन्होंने यहाँ पर कुछ स्ट्रेटेजी बताई। अब फाइनेंशियल डिटेल्स पे आ जाएं जिसपे कॉस्ट ऑफ कैपिटल का सवाल बेस कर रहा है। फाइनेंशियल डिटेल्स, कंपनी के पास करंटली 25 मिलियन डॉलर वन ऑर्डिनरी शेयर्स हैं, ये नंबर ऑफ शेयर्स आ गए। कैलकुलेशन की अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए क्योंकि रिपोर्ट सेक्शन बी में बीच बीच में कैलकुलेशन आती है और कैलकुलेशन के लिए हमें एक्सेल इस्तेमाल करना है, फॉर्मूलाज इस्तेमाल करने हैं, शॉर्टकट टेक्निक्स इस्तेमाल करनी है एनपीवी कैलकुलेट करने की, आईआरआर कैलकुलेट करने की। सो हमारे पास करंट शेयर प्राइस मौजूद है 5.56 पर शेयर, ये हमारी करंट शेयर प्राइस चल रही है। अगर नंबर ऑफ शेयर्स को करंट शेयर प्राइस से मल्टीप्लाई किया जाए तो आंसर आता है वैल्यू ऑफ द कंपनी, लेकिन ये वैल्यू मार्केट कैपिटलाइजेशन कहलाती है, वैल्यू ऑफ इक्विटी होती है, ये रियल वर्थ नहीं होती। Number of shares multiply by current share price. Company के पास इस वक्त 0.4 मिलियन के लोन नोट्स पड़े हुए हैं, 6.5% उसका कूपन रेट है, उसकी नॉमिनल वैल्यू 100 है और 104 डॉलर पर 100 नॉमिनल पे बॉन्ड ट्रेड हो रहा है। रिडम्पशन होगी 3 साल में The premium is two percent, यानी कि हम पार से दो परसेंट ज्यादा देकर उसको तीन साल में रिडीम करवा लेंगे। और यील्ड टू मैच्योरिटी जो आईआरआर अप्रोच भी होती है, after tax cost of debt is 4.1%। तो after tax cost of debt हमें ऑलरेडी दी हुई है। अगर कॉस्ट ऑफ इक्विटी भी अवेलेबल हो और कॉस्ट ऑफ डेट भी अवेलेबल हो आफ्टर टैक्स, तो वैक आराम से निकल सकता है। कंपनी का इक्विटी बीटा आजकल क्या चल रहा है? एग्जिस्टिंग गार्डन सेंटर बिजनेस का इक्विटी बीटा चल रहा है point nine. Garden centre business, एक तो होता है पूरे बिजनेस का बीटा, और अगर किसी स्पेसिफिक सेक्टर का बीटा दिया हुआ हो वो एक अलग उसका रिस्क प्रोफाइल बता रहा होगा। Company plans to issue new bond, 7.5% bond. Bond चार साल में रिडीम होगा, आठ परसेंट के प्रीमियम के ऊपर, कूपन एनुअलाइज बेसिस के ऊपर पे होगा। इस बॉन्ड की क्रेडिट रेटिंग होगी ट्रिपल बी। अब एक नया टॉपिक आ गया एएफएम के अंदर कि क्रेडिट रेटिंग क्या होती है और इसकी बेसिस के ऊपर किस तरीके से हम बॉन्ड का यील्ड वगैरह मेजर करते हैं। The issue of new 7.5% bond will not affect the market value of shares on the existing 6.5% bond. देखिए अब ये एक अजम्पशन है। अच्छा, हमें अजम्पशन को भी चैलेंज करना पड़ता है, अजम्पशंस को भी इवैल्यूएट करना पड़ता है। तो अगर हम इस अजम्पशन को देखें कि एक कंपनी है जिसके पास ऑलरेडी पॉइंट फोर फाइव मिलियन के बॉन्ड्स मौजूद हैं, अब वो नए बॉन्ड्स मार्केट में इशू कर रही है तो उसका फाइनेंशियल रिस्क इंक्रीज होगा। फाइनेंशियल रिस्क इंक्रीज होगा तो क्या होगा, बीटा फैक्टर चेंज होगा। बीटा फैक्टर चेंज होगा तो कॉस्ट ऑफ इक्विटी चेंज होगी, कॉस्ट ऑफ इक्विटी चेंज होगी तो उसका अफेक्ट वैक पर और शेयर प्राइस पे पड़ेगा। इन्होंने कहा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ना एग्जिस्टिंग लेंडर पे पड़ेगा ना एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स पे पड़ेगा। This is not a very good assumption जो यहाँ पे ली जा रही है। अब आगे एक नई चीज दी हुई है कि जो बॉन्ड हमने इशू किए हैं इसकी इंफॉर्मेशन हमें क्रेडिट रेटिंग की बेसिस पे दी जा रही है और चार बॉन्ड्स जो कि गवर्नमेंट ने इशू किए। अच्छा, होता क्या है कि जब हम आरएफ लेते हैं तो आरएफ कैलकुलेट करने के लिए हम normally short term government securities ले लेते हैं, लेकिन गवर्नमेंट सिक्योरिटीज या गवर्नमेंट बॉन्ड्स लॉन्ग टर्म में उनकी वैल्यूएशंस चेंज हो रही होती है तो उसकी यील्ड हमें दी जा रही है और उसकी रिडम्पशन टाइम दी जा रही है और उसकी बेसिस के ऊपर फिर हम कॉस्ट ऑफ डेट, एक नया मेथड हमारे पास आ जाएगा जो कि बॉन्ड की यील्ड और उसकी क्रेडिट रेटिंग के हवाले से क्रेडिट स्प्रेड के जरिए, ये एक नई चीज हमारे पास यहाँ पे मौजूद है जो एफएम के सिलेबस में अवेलेबल नहीं थी। और ये क्रेडिट स्प्रेड दिया हुआ है जो कि रेटिंग की बेसिस के ऊपर है कि जो भी आप यील्ड निकालेंगे उसमें वन ईयर के बॉन्ड में पॉइंट फाइव सिक्स ऐड हो जाएगा, टू ईयर के बॉन्ड में point seven eight, three years के बॉन्ड में वन पॉइंट जीरो सिक्स यानी कि हंड्रेड एंड सिक्स बेसिस पॉइंट, और चार साल में एक सौ पैंतीस बेसिस पॉइंट ऐड कर दिए जाएंगे। ये एक नई चीज है, इस पे फोकस करना पड़ेगा, ये पेपर में आती है यूजुअली।
अब अगर इसी इंफॉर्मेशन को फिलहाल फोकस किया जाए और बात की जाए पहले दो चीजों के ऊपर, पहली फर्स्ट पार्ट पे बात की जाए, चलें तो फर्स्ट पार्ट कहता है estimate the company's cost of capital before the new bond issue. अब देखें पूरे पेपर में ऐसा नहीं होता कि बहुत इजी मार्क्स ना हो। अब इस क्वेश्चन को देखें तो ये फोर इजी मार्क्स हैं, बिल्कुल इजी मार्क्स हैं। और अगर क्रेडिट स्प्रेड की और स्पॉट यील्ड की अंडरस्टैंडिंग है तो ये पार्ट बी के सेवन मार्क्स भी बहुत ईजी हैं, और उसकी बेसिस पे जो नेक्स्ट सेवन मार्क्स हैं वो भी ईजी हैं, यानी कि ये एटीन मार्क्स स्टूडेंट इजीली इसमें से मैक्सिमम मार्क्स ले सकता है। थोड़ी बहुत उसकी थ्योरी अच्छी हो, अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो, तो इजीली फोर्टी मार्क्स में से वो मैक्सिमम पच्चीस छब्बीस मार्क्स ले सकता है। और अगर उसने प्रोफेशनल मार्क्स पे फोकस किया, पाँच या छह मार्क्स वहाँ से ले लिए, तो इस पचास में से वो मोर देन थर्टी फाइव फोर्टी मार्क्स तक स्टूडेंट का स्कोर जा सकता है। यानी कि जो आपको रिक्वायर्ड पासिंग मार्क्स चाहिए उस पचास में से थर्टी फाइव प्लस मार्क्स आ सकते हैं ईजिली। ये पेपर निकालना कौन सा मुश्किल काम होगा, ईजिली पेपर पास हो सकता है। अब सिर्फ अगर हम इस इस इंफॉर्मेशन पे फोकस करते हैं और देखते हैं कि ये जो हमारे पास फोर मार्क्स की जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल है इसको हम सॉल्व करते हैं। देखें सवाल की रिक्वायरमेंट क्या थी? सवाल की रिक्वायरमेंट थी कि हमें एग्जिस्टिंग कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकालनी है before the new bonds are issued, existing cost of equity. अब एग्जिस्टिंग कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकालने के लिए हमारे पास जो डेटा दिया हुआ है वो हमें देखना पड़ेगा क्या दिया हुआ है, और हमारे पास डिविडेंड वैल्यूएशन मॉडल का डेटा दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है। और अगर for example risk free rate वगैरह का भी इंफॉर्मेशन हमें मिल जाए तो वो क्या हो सकता है, तो कुछ इंफॉर्मेशन हम रिस्क फ्री की भी ले लेते हैं, वो भी हमें चाहिए, उसके बगैर ये कैलकुलेट नहीं होगा। तो इस सवाल में हमें risk free rate of return भी दिया हुआ है, हमें वेट अ मिनट, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ।
वैसे risk free rate of return हमें दिया हुआ है फोर परसेंट और प्रीमियम हमें दिया हुआ है नाइन परसेंट, यानी कि R M minus R F का हमें जो बैलेंस है वो प्रोवाइड किया गया है, उसको हम ले लेते हैं बैलेंस को। चलिए चलिए मैं इसको वैसे कॉपी कर लेता हूँ कि risk free rate of return हमें चार परसेंट दिया हुआ है, R M minus R F risk premium जो हमें दिया हुआ है वो दिया हुआ है नाइन परसेंट और टैक्स दिया हुआ है पच्चीस परसेंट। ये हमारे पास फर्दर इंफॉर्मेशन मैंने एक्सट्रैक्ट कर ली इस क्वेश्चन से। अब हमें कैलकुलेट क्या करना है, हमें कैलकुलेट करना है कॉस्ट ऑफ कैपिटल। अब cost of capital is the mix of equity and debt, तो हमें इसके लिए कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकालनी होगी, कॉस्ट ऑफ डेट की कैलकुलेशन करनी होगी। अब देखें कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकालने के लिए हमारे पास कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल है। कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल में R F plus R M minus R F multiply by beta. अब देखें क्या क्या अवेलेबल है। आर एफ दिया हुआ है four percent, R M minus R F दोनों का आंसर रिस्क प्रीमियम दिया हुआ है। बीटा फैक्टर अगर सवाल में देखा जाए तो सवाल में बीटा दिया हुआ था पॉइंट नाइन का, पॉइंट नाइन का बीटा ले लिया जाए तो हमारे पास यहाँ पर अगर हम इसे कैलकुलेट कर लें तो वैल्यूएशन हमारी बनेगी nine into zero point nine plus four, twelve point one, twelve point one percentage की हमारी कॉस्ट ऑफ इक्विटी बन जाएगी कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल से। कॉस्ट ऑफ डेट गिवन है एग्जिस्टिंग का आफ्टर टैक्स, यहाँ दिया हुआ है the premium on redemption based on yield to maturity approach, the after tax cost of debt is 4.1। ये निकालने की जरूरत नहीं है, ऑलरेडी आफ्टर टैक्स दिया हुआ है। अब के ई हमने कैलकुलेट कर लिया, कॉस्ट ऑफ डेट हमारे पास आ गया। अब वैक निकालने के लिए हमें वैल्यू ऑफ इक्विटी चाहिए। वैल्यू ऑफ इक्विटी हम निकालेंगे number of shares multiply by share price, 5.56, 25 million shares, 25 million shares 5.56, ये हमारे पास मार्केट कैपिटलाइजेशन आ गई 139 मिलियन की मार्केट कैपिटलाइजेशन आ गई। और वैल्यू ऑफ डेट हमें कैलकुलेट करना है तो हमारे पास जो पार वैल्यू गिवन है डेट की 0.4 मिलियन और करंट मार्केट वर्थ चल रही है हमारे पास 104, तो 0.4 मिलियन हमारे पास नंबर्स हैं एक की पार वैल्यू हमारे पास चल रही है हंड्रेड डॉलर, तो इसको हंड्रेड से डिवाइड किया जाए और मल्टीप्लाई कर दिया जाए वन ज़ीरो फोर से। अच्छा, ये नंबर्स दिए हुए ना हमारे पास, ये वैल्यू नहीं है, ये वैल्यू नहीं है, नंबर्स दिए हुए हैं। तो वैल्यू अगर हमें कैलकुलेट करनी है पार वैल्यू, तो हम इसको डॉलर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास पार वैल्यू आएगी, क्योंकि डॉलर का साइन नहीं लगा हुआ था। तो 45 मिलियन हमारे पास पार वैल्यू है टोटल। अब इस 45 मिलियन पार वैल्यू को हमें मार्केट वैल्यू पे लाना है, तो बेसिकली ये 45 मिलियन जो है ये नंबर्स हैं, तो हम डायरेक्टली ये भी कर सकते थे, दो तरीके हो सकते हैं कि ये हमारे पास नंबर्स आ गए, इसको हमने 104 से मल्टीप्लाई कर दिया, या फिर हम ये कर सकते हैं कि 45 मिलियन पार वैल्यू है, 100 is the par value of one certificate multiply by 104, जैसा सवाल में दिया हुआ होगा उसके अकॉर्डिंगली हम बात करेंगे। तो 46.45 मल्टीप्लाई बाय 104, 46.8, और अगर दूसरे से निकालें आंसर मल्टीप्लाई बाय 104, 46.8, ये मार्केट वैल्यू ऑफ डेट हमारे पास आ गई। अब इसकी बेसिस के ऊपर हम वैक कैलकुलेट कर सकते हैं, weighted average cost of capital calculate करने के लिए क्या करते हैं, cost of equity which is, uh, 12.1%, उसको मल्टीप्लाई कर दिया जाए इक्विटी के वेटेज से 139, कॉस्ट ऑफ डेट 4.1% उसको मल्टीप्लाई कर दिया जाए उसके वेटेज से, आंसर निकाल लिया जाए। So 12.1 multiply by 139, it's 1681.9, and 4.1 multiply by 46.8, it's 191.88 plus 1681.9, 1873.78. Whole divided by total value. Total value हो गई 139 plus 46.8. अच्छा, ये परसेंटेज टर्म्स में करनी है तो ये वैल्यू ज़्यादा हो गई है।
multiply by 139, तो ये वैल्यूज़ हमारे पास होंगी, परसेंटेज टर्म्स में निकाल लेते हैं तो 16.819 और रेस्ट वैल्यू होगी 4.1 divided by 100 multiply by 46.8, ये होगी 1.9188। As a result 16.819, total value आ गई 18.73। डिवाइड इसे कर देंगे हम टोटल वैल्यू से, टोटल वैल्यू आ गई 139 प्लस 46.8, 185.8 और वैक हमारा हो जाएगा 18.73 ओवर 185.8 मल्टीप्लाई बाय 100, वैक हो गया 10.08 परसेंटेज। ये चार मार्क्स हमारे इजीली यहाँ पर कवर हो गए। वैक का हम फॉर्मूला भी लगा सकते थे, दो कंपोनेंट्स अगर दिए हुए होंगे तो फॉर्मूला हो जाएगा cost of equity multiply by value of equity divided by value of equity value of debt plus cost of debt after tax multiply by value of debt divided by value of equity plus value of debt.